दोस्तों अपनी मानसिक शम्ता और समरन शक्ती को तेज करने के लिए सुबह जल्दी उठना शुरू कर दें. रोजाना दो किलोमीटर खुली हवा में घूमने जाएं. तैन मिनिट योग को दे, कम से कम डेली, सूर्या नामस्कार तो करें. और सुबह के समय 10-15 मिनिट जिनके जरिये आप बड़ी आसानी से याददाश्त की कमजोरी दूर कर सकते हैं. यह आयूरवेदिक वा प्राकृतिक हैं. रोजाना सुबह के समय बताय जा रहे नुस्खे का नियमित रूप से सेवन करें. एक, आवला. रोजाना सुबह आवले का मुरब्बा खाने से स्म समरन शक्ती कमजोर हो गई हो, कुछ भी याद न रहता हो, उनके लिए सेव खाना बहुत फाइदेमंद होता है, क्यूंकि सेव में समरन शक्ती बढ़ाने की आश्चर्य जनक शमता पाई जाती है. इसके लिए रोजाना दो सेव बिना छिले खाना खाने से पहले चबा- कुछ दिनों तक लगातार लीची का सेवन करने से मस्तिष्ट की कमजोरियां दूर होती हैं. समरन शक्ती तीवर होती है. चार, अक्रोट अक्रोट की बनावट बिलकुल मस्तिष्ट के जैसी होती है. और इसमें मस्तिष्ट से संबंधित सभी रोगों को खत्म करने की क्षमता पाई जाती है. रोजाना अक्रोट खाना शुरू करें. पांच, पिस्ता जिन बच्चों या बड़ी उम्र के व्यक्ति की याददाश्ट कमजोर हो, उन्हें पिस्ता का उप्योग जरूर करना चाहिए. यह मस्तिष्ट के साथ साथ हृदय को भी मजबूत बनाता है. 6. तुलसी के पत्ते 10. तुलसी के पत्ते, 5 काली मिर्च, 5 बादाम और थोड़ा सा शहद मिलाकर पीने से समरंड शक्ती बढ़ती है. यह याददाश्ट बढ़ाने का सरल उपाय है. 7. सोन्फ सोन्फ को हलकी हलकी कूट कर, उपर के चिलके उतार कर छान लें. इस तरह अंदर के भाग में समान मात्रा में मिश्री मिलाकर पीस लें, एक एक चमच सुबह शाम दो बार थंडे पानी से या गर्म दूद से फांक लें. इसके सेवन से मेमरी पावर बढ़ती है. 8. बादाम चर्म रोग से बचाता है, त्वचा को निखारता है. इसलिए डेली पालक की सबजी का सेवन करना शुरू कर दें. 10. डाक चॉकलेट इसे खाने से स्मरंड शक्ती इंप्रीस होती है. लेकिन एक लिमिट में खाएं. इसे ज़्यादा खाने से शरीर में और नुकसान भी होते हैं. 11. पुदीना डेली नॉर्मल चाय पिने के बदले पुदीना की चाय पीना शुरू कर दे, इससे दिमागी ताकत बढ़ती है. मेमरी इंप्रूव होती है. यह भी स्मरंड शक्ती तीवर करने का उपाए है. 12. दही का सेवन बच्चों को तनाव से दूर रखने के लिए रोजाना दही का सेवन कराएं. इसमें स्ट्रेस, अंग्जायटी और डिप्रेशन से दूर रखने की क्षमता होती है. बच्चों की स्मरंड शक्ती को बढ़ाने के लिए अच्छा घरेलू उपाए है. 13. दूद दूद का सेवन वैसे भी बहुत लाबदायक होता है. बच्चों की और ज्यादा उम्र के व्यक्तियों की मानसिक शक्ती को तीवर करने के लिए रोजाना दूद और शेहद दोनों को मिला करके पिलाएं. तो दोस्तों यह था आज का हमारा वीडियो. आपको यह वीडियो कै इस नुस्खे को अजमा सकें. और उनकी जिंदगी में भी खुशियां बनी रहें. तो दोस्तों मिलते हैं एक और नई वीडियो में. तब तक आप अपना और अपने चाहने वालों का ध्यान रखना और उनको बहुत प्यार देना. क्यूंकी जिंदगी बहुत अनमोल है. इ